आज हम बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट बनाने चाह रहे हैं स्प्राउट्स का chilla. ये बनाने में भी बहुत इजी है, बस पहले उसके मूंग के स्प्राउट तैयार करना है। उसके लिए हमने आठ घंटे पहले मूंग को भिगो दिया था और जब वो अच्छे से भीग जाएँ तब हम उसे स्प्राउट मेकर में भी उसे अंकुरित कर सकते हैं या फिर आप उसे कपड़े में भी बाँध कर उसे कवर करके रख देंगे ना तो आठ घंटे बाद फिर से ये स्प्राउट अंकुरित हो जाएँगे। तो बस अब वो अंकुरित स्प्राउट को हम एक मिक्सर ग्राइंडर में निकाल लेंगे। उसमें हरी मिर्ची, अदरक, हरी धनिया, नमक, जीरा ये सब डालकर उसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा ये बैटर बनकर तैयार हो जाएगा। ये थोड़ा सा थिक है, अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल लेंगे। बस जैसे chilla बनाया बस वैसा हो जाना चाहिए। फिर अब हम एक तवे को अच्छे से पहले ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद इस, इसको चीले को हम फैलाएँगे। बस ये है कि तवा अच्छे से ग्रीस हुआ हुआ होना चाहिए, नहीं तो क्या होता है स्टार्टिंग के एक या दो चीले तो है ना टूटते हैं। तो अगर आपके पास जैसे ये लोहे का तवा है या नॉन स्टिक है, आप किसी में भी बना सकते हैं। मैं तो ये लोहे के तवे पर ही बनाती हूँ। बस इसकी तरह से उसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे और साइड में थोड़ा सा तेल लगाने के बाद इसे हम कवर करके दो या तीन मिनट कुक करेंगे। उससे क्या होगा, जब उसको ढक्कन लगा के कुक करेंगे ना तो ऊपर की जो सतह है ना वो भी स्टीम से अच्छे से कुक हो जाएगी। तो इसमें हमें बहुत ज़्यादा तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए हमने इसको आप एक बार उसे पलट दिया है। देखिए कितना अच्छा सिक गया है ये। अब अगर आप चाहें तो नीचे भी किसी की सतह पर भी इसे तेल लगा सकते हैं। और देखिए पलट के दिखा रही हूँ मैं, ये नीचे भी कुक हो गया है बिना तेल लगाए भी। तो बस इसी तरह से हम बाकी के सारे चीले बना लेंगे। तो है ना बिल्कुल आसान रेसिपी। अगर आपके पास स्प्राउट तैयार हैं तो बस मिक्सर में फटाफट मसाले डालकर उसे क्रश कर लीजिए, बैटर बना लीजिए और दो पाँच मिनट में ही हमारे ये चीले बनकर तैयार हो जाते हैं। तो बच्चे भी खुश और आप भी खुश। तो बस ये रेसिपी आप बनाइए, घर में सभी को खिलाइए। मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा उसे शेयर कीजिए। Thank you, bye bye.